आपकी स्क्रीन पर विवाह अनुदान हेतु उत्तर प्रदेश शासन की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट दिखाई जा रही है। यहाँ पर आके आप आवेदन कर सकते हैं और यहाँ से आवेदन का प्रिंट ले सकते हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, अगर आपको कोई समस्या है तो यहाँ से आप कॉन्टैक्ट नंबर निकाल सकते हैं। आवेदन करने के लिए अगर आप जनजाति के हैं तो इस पर क्लिक कर सकते हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग हैं तो इस पर क्लिक कर सकते हैं। मैं सारी चीज़ यहाँ पर करके आपको दिखाने वाला हूँ। जैसे आप यहाँ पर अल्पसंख्यक वर्ग के हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए विवाह शादी अनुदान के लिए ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। इसमें आपको सारी डिटेल्स फिल करनी होगी जो कुछ इस तरह से देखने को मिलती है। ठीक है, यहाँ पर अपने गांव का नाम, पुत्र की शादी की तिथि, जनपद, तहसील और यहाँ पर फोटो और साथ में आवेदक का नाम, आप किस वर्ग के हैं, धर्म आपका क्या है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर सही सही फिल करनी होगी। उसके बाद आपकी जिससे शादी हो रही है उसका विवरण यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, अपनी वार्षिक आय दिखानी है और साथ में आपको जिस अकाउंट में पैसे लेने हैं, यानी कि जिस अकाउंट में आपको पैसे चाहिए वो अकाउंट की डिटेल यहाँ पर आपको फिल करनी होगी। जैसे कि बैंक का नाम क्या है, आईएफएससी कोड क्या है, आपका अकाउंट नंबर क्या है और आपका बैंक का शाखा कहाँ है। इसके बाद ये चीज़ फिल करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे सेव वाला बटन दिख रहा होगा, इस सेव वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही करते हैं आपका फॉर्म सबमिट हो जाता है और फॉर्म सबमिट होने के बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे, आपको लगता है कि आपका फॉर्म सबमिट हुआ है या फिर नहीं, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने आवेदन की स्थिति चेक कर सकते हैं। जैसे इस पे क्लिक करेंगे आपको कुछ इस प्रकार से यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर जो आपका आवेदन संख्या होगा, जब आप फॉर्म को ऑनलाइन करेंगे उस आवेदन संख्या को यहाँ पर फिल करना है, अपना बैंक खाता यहाँ पर फिल करना है, एक पासवर्ड आप बनाए रहेंगे उस पासवर्ड को यहाँ पर फिल करेंगे और इस कैप्चा को यहाँ पर फिल करके लॉगिन कर देंगे। जैसे ही लॉगिन करेंगे आपका फॉर्म किस कंडीशन में है वो आपको बता दिया जाएगा, आपको पैसा कब मिलेगा, आपका फॉर्म सही है या फिर गलत है, ये सारी जानकारी आपको दे दी जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आपसे अगर किसी से जानकारी चाहते हैं अधिकारियों से तो आप यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इस पे आपको सिंपल तरीके से क्लिक करना है और यहाँ पर आप किसके संपर्क सूत्र का नंबर चाहते हैं, किस अधिकारी से, अगर आप सामान्य के हैं, सामान्य यहाँ पर जनजाति के हैं या फिर पिछड़ा वर्ग के हैं या फिर अल्पसंख्यक हैं, तो आपको उसी पर क्लिक करना होगा। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको टोल फ्री नंबर दिखाया जाएगा। इस टोल फ्री नंबर पर कॉल करने के बाद आप अपनी समस्याओं की जानकारी ले सकते हैं। अगर आप फॉर्म भरने से पहले आपको जानकारी चाहिए, निर्देश चाहिए, तो आप यहाँ पर क्लिक करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपको काफ़ी सारी जानकारी मिल जाएगी। आप किस कैटेगरी के हैं उस कैटेगरी पे आपको क्लिक करके यहाँ पर पूरी डिटेल्स ले लेना है।
इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार से आपका ये एक फॉर्म ओपन हो जाता है और इस फॉर्म पे पूरी जानकारी आपको देखने को मिलती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बैकवर्ड हैं, ये बैकवर्ड के लिए यहाँ पर ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इंटरनेट से प्राप्त है। इसमें क्या-क्या चीज़ें कैसे लिखी गई हैं वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। कितना आपको रुपए मिलेंगे, क्या आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे, क्या आपकी एलिजिबिलिटी होगी, वो सारी बातें इसमें आपको देखने को मिल जा रही हैं। तो ऐसे आपको कर लेना है। हालांकि आप जानकारी लेके आप किसी भी जनसेवा केंद्र पे जाके आवेदन करा सकते हैं। आपको गूगल पे अगर सर्च करना है साधु अनुदान dot U P D C dot G O V dot in पर आपका ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। घर पे क्लिक करेंगे यानी कि होम, तो आप होम पे आ जाएंगे और इस तरह से आप फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर बातें समझ में आई हैं ठीक है, अगर आपको कोई डाउट्स है तो आप वीडियो पे कमेंट कीजिएगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज की बुलेटिन यहीं पर संपन्न होती है। मिलते हैं आपसे किसी और नेक्स्ट वीडियो के साथ।